हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में हम Tropic of Cancer के बारे में बात करेंगे। Tropic of Cancer को हिंदी में कर्क रेखा बोलते हैं। इसके अलावा आपने मकर रेखा और भूमध्य रेखा के बारे में भी सुना होगा। ये तीनों रेखाएँ बड़ी फेमस है, इससे बहुत सारे क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आज हम जितने भी क्वेश्चंस एग्जाम में बन सकते हैं कर्क रेखा से, वो हम आज डिस्कस करेंगे कि जो कर्क रेखा है वो भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है। तो इसमें अब जो आपको क दिखाई दे रहा है ये आठ की तरह दिखता है, उसकी क की जो शेप है, इसको आप इस तरह से याद रख सकते हैं। इसमें आप देखो यहाँ पर आपको तीन रेखाएँ दिखाई दे रही हैं, Tropic of Cancer, इक्वेटर और Tropic of Capricorn. तो हम आज की वीडियो में Tropic of Cancer के बारे में बात करेंगे जो सत्रह देशों से होकर गुजरती है, जिसमें India भी एक है। ओके, आप सब इसमें एक बार देख लो पूरा कि जो India से केवल एक ही रेखा गुजर रही है तीनों रेखाओं में से, Tropic of Cancer, इक्वेटर और Tropic of Capricorn में से। ओके, चलिए तो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर आप देखो कि जो कर्क रेखा है, अब ये तीनों की तीनों रेखाएँ जो हैं वो इमेजिनरी, काल्पनिक इसको मान लिया, ऐसा नहीं कि ये है, काल्पनिक इसको माना गया है। Tropic of Cancer is an imaginary line which is, ये साढ़े तेईस डिग्री पर है, साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ में है, और ये पूरे भारत को आधा बांट देती है। मतलब अब ऐसा तो नहीं आधा बांट रही है उसको, मतलब एक काल्पनिक रेखा है जो बिल्कुल बीच से होकर जाती है भारत के। अब वो कौन-कौन से राज्य से होकर गुजर जा रही है तो वो एक बार देख लो कि वो आठ राज्यों से होकर गुजरती है, Gujarat से, Rajasthan, Madhya Pradesh, Chhattisgarh, Jharkhand, West Bengal, Tripura और Mizoram. आप इसको अच्छे से देखो। मैप याद करना इसलिए ज़रूरी है कि अगर हम हिस्ट्री भी पढ़ते हैं तो मैप में लोकेशन के बारे में पता होना बहुत ज़रूरी है। तो ज्योग्राफी के साथ साथ हिस्ट्री को साथ लेके हम चल सकते हैं। तो एक बार मैप में एक बार गो थ्रू हो जाओगे कि देखो भारत के बिल्कुल मध्य से होकर ये रेखा गुजर रही है। इसके नाम देखो एक बार, मैंने आपको फिर से बताया कि Rajasthan, Gujarat, एक बार मैप में भी देख लोगे बिल्कुल मध्य से कौन-कौन से राज्य हैं। तो Rajasthan, Gujarat, Madhya Pradesh, Chhattisgarh, Jharkhand, West Bengal, Tripura और Mizoram, आठ राज्य हैं। कैसे याद करा, कर्क में जो क है उसमें आठ की शेप बन रही है, तो आप इसको ऐसे भी याद रख सकते हो। सिंपली अगर क्वेश्चन आता है कि बताइए ज़रा कि भारत के कितने राज्यों से होकर कर रेखा गुजरती है, तो बोलोगे आठ। अब इसको याद कैसे रख सकते हो आप, थोड़ा सा देखो इसको कि सबसे पहले Rajasthan, Gujarat, तो उसकी एक छोटी सी ट्रिक बनाई हुई है कि एक राज नाम का लड़का है, Rajasthan से राज बना है Rajasthan. ओके, तो रात के समय, रात के समय वो Gujarat जाना चाहता है। मतलब वो क्या है कि Rajasthan में फंस गया, लॉकडाउन की वजह से वो Rajasthan में फंस गया है। राज नाम का लड़का है, Gujarat अपने घर जाना चाहता है, वो वहाँ पर उसका होम टाउन है। ओके, और आप इसमें देखो कि वो मैड पागल हो गया है क्योंकि लॉकडाउन में वो एक ही जगह पर है, घर जाया नहीं जा रहा उसको, तीस दिन हो गए। Chhattisgarh देखो, Rajasthan राज, Gujarat रात को वो उसने सोचा कि ठीक है भाई इतना दिन हो गए हैं लॉकडाउन में, तो पागल बिल्कुल वो हो गया। Chhattisgarh तीस दिन घर से बिना उसको हो गया है। बाहर बारिश हो रही है, उसने सोचा ठीक है जी आज बाहर निकला जाए, तो उसने कौन सी दिशा में गया, वो वेस्ट, वो दिशा में गया, निकल पड़ा आगे और वहाँ पर देखा कि लॉकडाउन लगा हुआ था, तो उसको पकड़ लिया किसने, जो हमारे सिक्योरिटी गार्ड है उसने उसको देख लिया, जो पुलिस वाले भाई साहब उन्होंने उसको पकड़ लिया और Tripura पूरा उसको पीट दिया। फिर लड़का क्या कहता है, मुझे छोड़ दो, मिजो मुझे छोड़ दो, राम के लिए मुझे छोड़ दो। तो उसको थोड़ा सा देखो आप कि Rajasthan Gujarat की Rajasthan, राज नाम का लड़का Gujarat रात में वो निकल पड़ा Gujarat के लिए, पूरा पागल हो गया। इसके अलावा एक और ट्रिक है, Rajiv Gandhi made chief justice wait for the meeting. Rajiv से Rajasthan, Gujarat, Madhya Pradesh, Chhattisgarh, chief justice Chhattisgarh wait West Bengal for T S Tripura और Mizoram. आठ राज्यों से होकर कर्क रेखा गुजरती है। कैसे याद रखो, क जो आठ बना हुआ है उसमें आठ राज्यों से गुजरती है। कौन कौन से, मैप में एक बार देख लो, ट्रिक एक बार देख लो तो आपको चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाएगी। फिर से एक बार देखो, Rajasthan, राज नाम का लड़का, Gujarat रात में उसको निकलना था, ठीक है, उसने सोचा भाई तीस दिन हो गए हैं, मैं बिल्कुल पागल हो चुका हूँ और घर मुझे निकलना है, तीस दिन हो चुके हैं, छत्तीस घर जाना है उसको। लेकिन बाहर उसने उसने प्लान बनाया किसी के झर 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 बारिश हो रही है, झर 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 करके बारिश, उसने प्लान बनाया, वेस्ट की तरफ गया और वहाँ पर फिर उसको पकड़ लिया गया और उसको बिल्कुल उसको तृप्त कर दिया, पूरा उसको पिटाई कर दी उसकी, और Mizoram. ओके, तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी।